उत्तर प्रदेश की एक रात की बात है। वहाँ के रेलवे स्टेशन में कई सारे ऑटो ड्राइवर खड़े थे। सभी सवारी आते ही एक एक करके उन्हें बैठाते और चले जाते थे। जैसे ही रात ज़्यादा होने लगी, ज़्यादातर ड्राइवर अपने घर को चले गए। उसी रात राजीव ऑटो ड्राइवर भी रेलवे स्टेशन पर था। वो भी दूसरे ड्राइवरों की तरह घर जाने ही वाला था। तभी उसे याद आया कि एक पैसेंजर ट्रेन आने वाली है। राजीव और तीन चार ऑटो चालक उसी पैसेंजर ट्रेन के इंतज़ार में रुक गए। तभी ज़ोर ज़ोर से बारिश होने लग गई। रात तो थी ही, लेकिन बादलों की वजह से चाँद की रोशनी भी नज़र नहीं आ रही थी। बादल गरजते और बिजली चमकती तो कुछ उजाला नज़र आता, वरना अमावस्या से भी ज़्यादा काली रात हो गई थी। कुछ ही देर में पैसेंजर ट्रेन आई। राजीव को ट्रेन से एक खूबसूरत सी लड़की उतरते हुई दिखी, जिसके कंधे पर एक बैग और हाथ में एक सूटकेस था। वो लड़की सीधे राजीव के पास गई और कहने लगी कि मुझे रामपुर जाना है। राजीव ने कहा कि अभी बहुत रात हो रही है, इसीलिए आठ सौ रुपये किराया लगेगा। अगर आप सुबह जाएँगी तो मैं तीन सौ रुपये में ही छोड़ दूँगा। लड़की ने जवाब दिया, मुझे अभी जाना है, आप ले चलिए, मैं पैसे दे दूँगी। राजीव ने कहा, मैडम आप पहले पैसे दे दीजिए, मैं आपको सही सलामत घर तक छोड़ दूँगा। लड़की बोली, अभी मेरे पास सिर्फ चार सौ रुपये हैं, आप ये रख लीजिए, घर पहुँचते ही आपको बचे हुए चार सौ रुपये दे दूँगी। इतना सुनते ही राजीव ने कहा, ठीक है मैडम, आप ऑटो में बैठ जाइए। कुछ ही देर में राजीव ने उस लड़की को उसके घर पहुँचा दिया। वो लड़की ऑटो से उतरी और घर के अंदर चली गई। राजीव अपने चार सौ रुपये के इंतज़ार में खड़ा रहा। आधा घंटा बीत गया, लेकिन लड़की लौटकर नहीं आई। राजीव के मन में हुआ कि अंदर जाकर देख लेता हूँ कि वो अब तक क्यों नहीं आई। उसने घर की घंटी बजाई और ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लगाने लग लगा। तभी एक बुढ़िया ने घर का दरवाज़ा खोला। राजीव ने उससे कहा कि एक मैडम यहाँ ऑटो से आई थी, उन्होंने मेरे चार सौ रुपये देने हैं, वो अब तक पैसे लेकर बाहर नहीं आई। बुढ़िया ने हैरानी से पूछा, कौन मैडम? यहाँ तो मैं और मेरे पति के अलावा और कोई नहीं रहता। हाँ, मेरी बेटी पहले रहती थी, लेकिन वो पाँच सालों से यहाँ नहीं रह रही है।
राजीव बोलने लगा, क्यों, अब वो कहाँ रहती है? मैंने शायद आपकी ही बेटी को यहाँ तक छोड़ा है, आप एक बार अच्छे से देखिए। बातों ही बातों में राजीव की नज़र सामने दीवार पर गई। वहाँ उसी लड़की की तस्वीर लगी हुई थी जिसे वो ऑटो में बैठाकर लाया था। राजीव ने बुढ़िया से पूछा, वो दीवार पर जिसकी तस्वीर लगी है वो आपकी बेटी है? बुढ़िया ने जवाब दिया, हाँ वो मे, मेरी ही बेटी है। क्यों, क्या हुआ, तुम ऐसे क्यों पूछ रहे हो? हाँ हाँ जवाब सुनते ही राजीव बोल पड़ा, माताजी मैंने कहा था ना कि मैंने आपकी बेटी को ही घर लाया हूँ, यही मेरे साथ ऑटो में बैठकर आई थी। आप अब जल्दी से मेरे पैसे दे दीजिए, देखिए सुबह भी हो गई है, मैं कब से यहीं खड़ा हूँ। बुढ़िया ने दुखी मन से कहा, बेटा ऐसा नहीं हो सकता। हाँ ये मेरी बेटी है, लेकिन पाँच साल पहले ये ट्रेन के नीचे आकर मर चुकी है, इसे तुम कैसे घर ला सकते हो? ये सुनते ही राजीव के होश उड़ गए। वो तेज़ी से वहाँ से भागा। जैसे ही वो ऑटो के पास पहुँचा तो देखा कि उसकी सीट में चार सौ रुपये रखे हुए थे। उसने वो पैसे भगवान के सामने रखे और मंत्र का जाप करते हुए आगे की ओर बढ़ गया। उसके मन में हुआ कि आज तो सवारी बैठाने और पैसेंजर ट्रेन के लालच में मेरी जान जाते जाते बची है। उस दिन से राजीव ने रात को ऑटो चलाना ही बंद कर दिया। वो सिर्फ एक दिन के समय ही सवारी लाता व ले जाता और रात को घर में आराम से सोता है। दोस्तों, इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि दिन में काम करने के साथ ही रात को आराम करना भी उतना ही ज़रूरी होता है, नहीं तो ज़्यादा लालच भारी पड़ सकता है। नमस्कार दोस्तों, आपको यह कहानी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना।